हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ बहुत ही शानदार mushroom soup की रेसिपी, जिसमें हमने कॉर्न का भी यूज़ किया है और वेजिटेबल्स का भी यूज़ किया है। तो चलिए शुरू करते हैं हम इसे बनाना। तो सबसे पहले हम वेजिटेबल्स को चॉप करके रख लेंगे। तो यहाँ पे हमने लिया है मशरूम, ये हमने button mushroom लिया, आप कोई भी मशरूम यूज़ कर सकते हैं। हरी मिर्च है, लहसुन है, धनिया के डंठल हैं, अदरक है, गाजर है, फ्रेश कुटी हुई काली मिर्च है। ये है वेज एरोमेट पाउडर, ये रेस्टोरेंट में यूज़ होता है, इसे वेज एरोमेट पाउडर बोलते हैं। और ये है कॉर्नफ्लोर, सूप को हम इसे गाढ़ा करेंगे। और ये हमारे नॉर्मल कॉर्न और ये स्वीट कॉर्न और हमारे मशरूम और नींबू। तो चलिए दोस्तों, आगे के प्रोसेस को हम शुरू करते हैं। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, कॉर्नफ्लोर का एक घोल तैयार कर लेंगे, बाद में हम इसे सूप को थिक करेंगे। तो यहाँ पे हम पहले ही इसे रेडी करके रख लेते हैं। तो यहाँ दो चम्मच मैंने यूज़ किया है और इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करके हम इसका अच्छा सा घोल बना के रख लेंगे। तो इसे हमने साइड में रख दिया है। अब हम आगे तड़के की तैयारी शुरू करते हैं। तो यहाँ पे एक चम्मच मैंने बटर यूज़ किया है। बटर को अच्छे से आप मेल्ट हो जाने दें। बटर डालने से दोस्तों बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। तो आप यहाँ पे नॉर्मल ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं अगर आपको बटर पसंद नहीं है तो। यहाँ पे बटर अच्छे से गर्म हो गया है। ध्यान रखें कि बटर जले ना। हमने इसमें एक चम्मच गार्लिक ऐड कर दिया है बारीक चॉप वाली। तो वेजिटेबल को बिल्कुल साइड में रखें जो भी है यूज़ करने वाले, और फटाफट हम उनको ऐड करते जाएंगे। तो यहाँ पे गार्लिक का हल्का सा कलर हमें चेंज होना है और जैसे ही कलर चेंज हो जाएगा तो देखिए हल्का सा कलर चेंज हो गया। तो यहाँ पे एक चम्मच हमने अदरक ऐड कर दिया। तो अदरक भी बारीक कटा हुआ था, इसे भी हमने ऐड कर दिया। और ये डाल दिया हमने इसमें ग्रीन चिली। तो बिल्कुल रेडी रखें सब, फटाफट हम डालते जाएंगे इसमें और फटाफट इसे बनाते जाएंगे। तो यहाँ पे हल्का सा इसे हम एक से डेढ़ मिनट सौते कर लेंगे। और अब हम इसमें डालेंगे हमारे चॉप मशरूम। वो जो बड़ी बड़ी स्लाइस मैंने काट के रखी थी वो लास्ट में डेकोरेशन के लिए कि हम उसे जब सर्व करते टाइम उसे प्रेजेंटेशन में दिखाने के लिए थी। बाकी हमने बारीक चॉप की है मशरूम। आपको अगर बड़े पीसेस पसंद है तो आप बड़े पीसेस भी डाल सकते हैं और यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे मशरूम को अच्छे से एक मिनट हम सौते करेंगे बटर के साथ। इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आ जाता है हमारे सूप में। और अब हम इसमें ऐड करेंगे गाजर। तो यहाँ पे एक मीडियम साइज़ की छोटी गाजर ली थी मैंने, वो बारीक कटी हुई थी, वो ऐड कर दी है। तो जो भी आप वेजिटेबल आपको पसंद हो वो आप इसमें डाल सकते हैं। यहाँ पे आप इसमें डाल सकते हैं गाजर, ब्रोकली, जो भी आपको यूज़ करना हो। अब मैंने इसमें डाला है एक नॉर्मल कॉर्न, तो यहाँ पे नॉर्मल कॉर्न डाल दिया है मैंने। और ये हमारे स्वीट कॉर्न है, तो ये स्वीट कॉर्न डाल दिया है मैंने। और अब हम इसे भी हल्का सौते कर लेंगे।
तो एक से डेढ़ मिनट हम इसे सौते करेंगे और अब इसमें मैंने डाल दिया है धनिए के डंठल। तो यहाँ पे एक चम्मच धनिए के डंठल और ये एक चम्मच फ्रेश काली मिर्च कुटी हुई और ये गया veg aromat powder. Veg aromat powder हम इसलिए यूज़ कर रहे हैं क्योंकि होटल और रेस्टोरेंट में क्या करते हैं कि वेजिटेबल का जो पानी रहता है वो यूज़ करते हैं वो लोग। तो हम वहाँ पे ये यूज़ नहीं कर रहे हैं, तो हमने यहाँ पे यूज़ किया है वेज एरोमेट पाउडर और यहाँ पे हमने एक लीटर इसमें पानी डाल दिया है। तो यहाँ पे रेस्टोरेंट में वेज स्टॉक डालते हैं, तो यहाँ हमने नॉर्मल पानी डाला है और अब इसमें सीजनिंग कर देंगे। एक चम्मच छोटी नमक डाल दिया है, स्वाद अनुसार आप नमक ऐड करें। तो यहाँ पे हमने नॉर्मल पानी डाला था, इसलिए हमने क्या यूज़ किया है, वेज एरोमेट पाउडर। तो वेज स्टॉक अगर आपके पास नहीं है तो आप वेज एरोमेट पाउडर का यूज़ करें, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर निकल के आएगा। और अब इसमें अच्छे से बॉईल आने दें, इसे दो चार मिनट अच्छे से पकने दें, बॉईल आने दें। फिर हम इसमें अपने कॉर्नफ्लोर का घोल डालेंगे और ध्यान रखें कि इसे डाल के चलाते रहें। तो इससे क्या होगा कि आपको अपने कितना आपको सूप थिक चाहिए वो आपको पता चलता जाएगा। तो देखते जाएं, चेक करते जाएं, जितना आपको थिक चाहिए हो उस हिसाब से आप इसमें ऐड करते जाएं। तो मैंने दो चम्मच का जो कॉर्नफ्लोर हमने घोल बनाया था वो पूरा मैंने इसमें ऐड कर दिया है और एक बढ़िया कंसिस्टेंसी आ गई है इसमें सूप वाली। अगर आपको और थिक पसंद है तो आप और थिक भी यूज़ कर सकते हैं। और इसमें बाउल में सर्व कर दिया है और हल्का से इसमें लेमन डालेंगे हम, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अगर पसंद नहीं है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। तो कैसी लगी दोस्तों आपको रेसिपी ज़रूर बताइएगा, कमेंट्स करिएगा, वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल बटन की घंटी को भी दबा दीजिएगा। आगे भी ऐसे ही रेसिपी आती रहेंगी। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।